Hello guys, this is Sanjeev Kumar for ComTech solution channel में आपका स्वागत है। आज मैं कंप्यूटर फंडामेंटल का Fourth Part लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको कुछ टॉपिक के बारे में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है what is generation of computer, यानी कंप्यूटर की पीढ़ी क्या है। दूसरा है टाइप्स ऑफ Computer Generation, यानी कंप्यूटर पीढ़ी का प्रकार। इन दो टाइप टॉपिक्स में आपको मैं आज बताऊंगा। तो पहला टॉपिक चलिए स्टार्ट करते हैं, what is generation of computer. Computer हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी का एक अभिन्न हिस्सा है, लेकिन आज हम जिस कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं वह एक दिन में नहीं बने। कंप्यूटर का इतिहास पुराना है। इस दौरान कंप्यूटर वैक्यूम ट्यूब से निकलकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक आ पहुंचा है, जो लगभग 1940 के बाद शुरू हुआ। कंप्यूटर का इतिहास कई दशकों से चला आ रहा है और हर एक दशक में इसमें क्रांतिकारी बदलाव हुआ है। अगला टॉपिक है types of computer generation, computer पीढ़ी का प्रकार। कंप्यूटर के इतिहास को पांच पीढ़ियों में बांटा गया है। प्रत्येक पीढ़ी को एक महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से परिभाषित किया गया है, जिसने मूल रूप से कंप्यूटर कैसे ऑपरेट होता है और अधिक कॉम्पैक्ट, कम खर्चीला लेकिन अधिक पावरफुल, कुशल और मजबूत मशीनों में बदल दिया है। पहला है फर्स्ट जनरेशन, दूसरा है सेकेंड जनरेशन, तीसरा है थर्ड जनरेशन, चौथा है फोर्थ जनरेशन, पांचवा है फिफ्थ जनरेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं first generation. First generation computer 1940 से 1965 सॉरी 56 तक है। तो कंप्यूटर के प्रथम पीढ़ी की शुरुआत सन 1940 से मानी गई है, क्योंकि इस समय दो महान लोग जेपी कॉर्ड तथा जॉन विलियम म्यूचेली ने वैक्यूम ट्यूब पर आधारित पहला इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाया था। वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार सन 1904 में जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग ने किया था। प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर की विशेषताएं, पहला है वैक्यूम ट्यूब आधारित पर आधारित, दूसरा है भंडारण के लिए मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल, तीसरा है पंच कार्ड इनपुट एवं आउटपुट के लिए प्रयोग, चौथा है आकार बहुत बड़ा और वजनीय, पांचवा मशीनी भाषा का प्रयोग, सिक्स नंबर है एसी की ज़रूरत, सेवन नंबर है बहुत महंगे और विश्वसनीय नहीं, आठ, लगातार रख रखाव की ज़रूरत, यानी जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था वो साइज़ में बहुत बड़ा था और वजन में भी बहुत बड़ा था। इसमें एसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती थी, यानी इसमें एयर कंडीशनर की आवश्यकता बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता था तो इसको ठंडा करने के लिए हमें एसी की ज़रूरत पड़ती थी और ये बहुत महंगे आते थे, तो ये बड़े-बड़े उद्योग कंपनियां ही केवल इसका यूज कर पाती थी। जैसे कि फिगर में आपको दिखाया गया, ये वैक्यूम ट्यूब है जो कंप्यूटर के अंदर लगा गया था फर्स्ट जनरेशन में, जो ये बहुत ज़्यादा हीट होता था। सेकेंड है सेकेंड जनरेशन कंप्यूटर 1956 टू 1963। कंप्यूटर की द्वितीय पीढ़ी की समय अवधि 1956 से 1963 मानी गई है। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार सन उन्नीस सौ सैंतालीस में विलियम शॉकली ने किया था। द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं: पहला, ट्रांजिस्टर पर आधारित। दूसरा, मेमोरी के लिए मैग्नेटिक कोर और मैग्नेटिक टेप का इस्तेमाल। चौथा, फोटोन और कोबल भाषा का इस्तेमाल। चौथा, आकार अभी भी बड़ा और वजनी है। पांचवा, कूलिंग के लिए एसी की ज़रूरत। सिक्स नंबर है, कार्य विशेष के लिए उपयोग। सेवन नंबर है, प्रोसेसिंग स्पीड में बढ़ोतरी। और एट नंबर है, प्रथम पीढ़ी के मुकाबले कम ऊर्जा की ज़रूरत। यानी जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था उसमें वैक्यूम ट्यूब यूज किया था और सेकंड जनरेशन कंप्यूटर में आपका ट्रांजिस्टर यूज किया गया है। और फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में जो मेमोरी थी वो अलग थी, सेकंड जनरेशन कंप्यूटर में मैग्नेटिक कोर और मैग्नेटिक टेप का यूज किया गया है। उसमें मशीनी भाषा का प्रयोग था, इसमें फोटोन और कोबल भाषा का इस्तेमाल किया गया है। जो आकार उसका था फर्स्ट जनरेशन में, वही आकार के साइज में भी सेकंड जनरेशन कंप्यूटर उतना ही वजन का था और इसमें भी एसी की ज़रूरत पड़ती थी और उसमें भी एसी की ज़रूरत पड़ती है। इसमें प्रोसेसिंग स्पीड कम थी, इसकी प्रोसेसिंग स्पीड पहले जनरेशन के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा था। चलिए तीसरा आप बताते हैं। थर्ड जनरेशन 1964 टू 1971। कंप्यूटरों की तृतीय पीढ़ी की समय अवधि 1964 से लेकर 1971 मानी गई है। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट पर आधारित थे। आईसी का आविष्कार एक इंजीनियर जैक किल्बी ने किया था। एक अकेली आईसी में बहुत सारे ट्रांजिस्टर, रेजिस्टेंस और कैपेसिटर समाहित थे। तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं: आकार में छोटे और कम वजनी। दूसरा, अधिक भरोसेमंद और खर्चीले रखरखाव में कमी। तीसरा, बेसिक, कोबल, फोटोन, पास्कल और एल्गो का इस्तेमाल।
चौथा, ऊर्जा की कम खपत पर एसी की ज़रूरत। पांचवा, माउस और कीबोर्ड का इस्तेमाल। सिक्स नंबर, प्रोसेसिंग अन्य पीढ़ियों के मुकाबले तेज। सेवन जनरेशन जनरल पर्पज के लिए इस्तेमाल संभव हुआ। कार्य क्षमता में बढ़ोतरी, यानी जो पहले और दूसरे जनरेशन के कंप्यूटर थे उनके मुकाबले थर्ड जनरेशन कंप्यूटर की जो साइज़ थी वो छोटी हो गई थी और वजन भी कम हो गया था, और इसमें जो कंप्यूटर लैंग्वेज थे वो ज़्यादा थे और इसमें रख रखाव के जो खर्चीले थे वो कम थी, और इसकी प्रोसेसिंग स्पीड पहले और दूसरे के मुकाबले बहुत तेज़ थी और इसको सामान्य व्यक्ति भी यूज कर सकता था। फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर 1971 टू 1918। कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी की शुरुआत 1971 से मानी गई है और 1980 तक का समय चौथी पीढ़ी के लिए माना गया था। इन आईसी को वीएलएसआई यानी very large scale integrated circuit कहा जाता था। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर पर चलते हैं और इस समय जीयूआई यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का विकास हुआ और विंडो मैक ओएस का निर्माण हुआ। इसकी विशेषता है, पहला वीएलएसआई बेस्ड माइक्रो प्रोसेसर पर आधारित, दूसरा अधिक तेज और भरोसेमंद और शुद्ध, आकार में बहुत छोटे और हल्के, चौथा इंटरनेट का इस्तेमाल, पांचवा आम इंसान तक पहुंचा, सिक्स नंबर एसी की ज़रूरत नहीं, फ़ैन का इस्तेमाल, सातवां C, C plus plus, dot net जैसी भाषाओं का इस्तेमाल और कम खर्चीले। यानी जो फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर थे वो थोड़े से साइज़ में और मेमोरी कम थी और बहुत ज़्यादा हीट होते थे और एसी की ज़रूरत पड़ती थी और लैंग्वेज भी दूसरे थे। तो इस वाले जनरेशन कंप्यूटर में वीएलएसआई बेस्ड आधारित माइक्रो प्रोसेसर लगा था और अधिक तेज़, भरोसेमंद और शुद्ध रिजल्ट मिलता था। आकार में बहुत छोटे और हल्के हो गए, इंटरनेट का इस्तेमाल भी हो सकता है इसमें, आम इंसान तक पहुंचे, यानी एक छोटा सा भी व्यक्ति जो गरीब इंसान है वो भी कंप्यूटर इसको खरीद सकता है और उसका यूज कर सकता है। एसी की ज़रूरत नहीं है इसमें, एक छोटा सा फ़ैन का इस्तेमाल करके हम इसको ठंडा कर सकते थे। यानी जो इसके प्रोसेसर जो हीट हो जाते थे, गर्म हो जाते थे, उनको कूल करने के लिए एक छोटे से फ़ैन की ज़रूरत पड़ती है। और इसमें सी, सी प्लस प्लस और डॉट नेट जैसी भाषाओं का इस्तेमाल किया गया था और ये कम खर्चीले हैं। अगर ये ख़राब भी हो जाते हैं तो कम पैसे में बन जाते थे, बट पहले के जनरेशन के कंप्यूटर में अगर कोई ख़राबी होती थी तो उनमें पैसे बहुत ज़्यादा लगते थे। फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर, इस पीढ़ी में ultra large scale integrated circuit यानी ULSI लगा हुआ है। ऑप्टिकल डिस्क जैसी चीज़ों का प्रयोग किया गया है। इस पीढ़ी के कंप्यूटर छोटे और काम करने में तेज हो गए हैं। इस पीढ़ी में इंटरनेट, ईमेल, डब्ल्यू डब्ल्यू का भी विकास हुआ। इस पीढ़ी में माइक्रोसॉफ्ट विंडोज एक्सपी से यूजर का परिचय हुआ। खोज अभी भी जारी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर जोर दिया जा रहा है। पांचवीं कंप्यूटर पीढ़ी की विशेषताएं: हल्के, सस्ते, भरोसेमंद और तेज, अधिक शुद्ध, इस्तेमाल में आसान, जीयूआई आधारित ओएस का इस्तेमाल, multimedia, touch screen, web, voice control का प्रयोग, ना के बराबर रख रखाव, ऊर्जा का कम इस्तेमाल, C, C plus plus, Java, dot net, A S P का इस्तेमाल, कृत्रिम बुद्धि का विकास, इंटरनेट ऑफ थिंग्स का विकास। यानी फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर में आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है वो जी यू आई बेस्ड मिलता है, यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, यानी कोई भी यूजर इसको आसानी से चला सकता था। और इसके पहले जितने भी जनरेशन कंप्यूटर थे उनको चलाने के लिए आपको थोड़ा सा कंप्यूटर के बारे में जानना पड़ता था, क्योंकि वो डॉस बेस्ड आधारित कंप्यूटर थे और ये जी यू आई बेस्ड आधारित कंप्यूटर हैं। यानी एक कंप्यूटर पे एक टाइम पे बहुत सारे काम हम इसमें कर सकते थे और उस जनरेशन के कंप्यूटर में एक टाइम में केवल एक ही काम कर सकते हैं। इनमें लैंग्वेजेस की बहुत ज़्यादा विकास हो गई, इसमें इंटरनेट का विकास हो गया, इसमें हम टच स्क्रीन यानी जो स्क्रीन्स होती है कंप्यूटर की उसको टच के थ्रू भी यूज कर सकते थे। इसमें मल्टीमीडिया बेस्ड हो गया, वॉइस कंट्रोल भी कर सकते हैं और इसका रखरखाव ना भी करें तो भी ये सही से रखा रहता है, इसमें कोई ख़राबी नहीं आती है क्योंकि ये साइज़ में भी छोटा हो गया है। जैसे कि आप स्मार्टफोन देख सकते हैं, लैपटॉप देख सकते हैं, डेस्कटॉप देख सकते हैं, एक छोटे से टेबल पे रख सकते हैं, हाथ में लेके चला सकते हैं। तो ये जनरेशन जो है वो फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर में आता है। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।